हेलो दोस्तों, मैं हूं Sonam Pandey और आज मैं आपको बताऊंगी कि सोनाक्षी सिन्हा ने ट्विटर को छोड़ दिया है। उन्होंने क्यों ऐसा किया है ये भी बताऊंगी। तो दोस्तों ये पूरा वीडियो देखिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। सुशांत सिंह राजपूत सुसाइड मामले में ट्विटर पर बढ़ती हुई बहस के बाद सोनम कपूर, सोनाक्षी सिन्हा, करण जौहर से लेकर सलमान खान तक कई बड़े स्टार्स ट्रोल हुए हैं। अब उसका नतीजा यह हुआ है कि सोनाक्षी सिन्हा ने ट्विटर को छोड़ने का फैसला लिया है। उन्होंने लिखा है कि ट्विटर पर ज़्यादा नकारात्मक और नफरत है, वो अपनी ज़िंदगी में ये सब नहीं जोड़ना चाहती। नफरत फैलाने का सबसे बड़ा मैदान बताते हुए सोनाक्षी सिन्हा के बाद पांच स्टार्स ने ट्विटर को छोड़ दिया है। जी हाँ दोस्तों, सोनाक्षी सिन्हा और भी पांच स्टार्स ऐसे हैं जो कि ट्रोल होने के कारण उन्होंने ट्विटर को छोड़ दिया है, क्योंकि उनका मानना है कि जितनी नकारात्मक और नफरत ट्विटर में भरी हुई है उतनी और कहीं नहीं मिलेगी उन्हें। सोनाक्षी सिन्हा ने ट्विटर डिलीट करने के पहले एक नोट लिखा, निगेटिविटी से खुद को दूर रखने के लिए वह सबसे पहला फैसला ट्विटर से दूर रहने का कर रही हैं। मैं अपना ट्विटर अकाउंट डीएक्टिवेट कर रही हूँ, बाय गाइस। इस पोस्ट को सोनाक्षी ने इंस्टाग्राम पर शेयर किया। उन्होंने लिखा, आग लगे बस्ती में, मैं अपनी मस्ती में, बाय ट्विटर। फिलहाल सोनाक्षी सिन्हा के इस बड़े कदम के बाद अब उन्होंने एक और पोस्ट अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है, जहां पर उन्होंने ये ऐलान किया है कि वही इसकी विजेता हैं। ट्रोलर्स को करारा जवाब दिया है, जिसकी तेजी से चर्चा हो रही है। सोनाक्षी सिन्हा ने अपने इस पोस्ट के साथ एक वीडियो भी पोस्ट किया है, जिसमें वह चुटकी बजाते हुए गायब हो जाती है। दोस्तों आपको वह वीडियो दिखा देती हूँ। दोस्तों इस वीडियो में सोनाक्षी लिखती हैं कि कैसे मैंने खुद को ट्विटर से दूर कर लिया है और नकारात्मकता से दूर रही हैं। वो आगे लिखती हैं कि कुछ लोग ये सेलिब्रेट कर रहे हैं कि जैसे उन्होंने कुछ जीत लिया है। मैं आपके लिए खुश हूँ, तुम्हें लग रहा है ना, लगने दो, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, इसका सामना करना चाहिए। मैंने अपने जीवन में अपमान और दुरुपयोग के हर स्रोत को काट दिया है। मैंने आपकी शक्ति को छीन लिया है, जिसकी वजह से आप मुझे, मेरे परिवार और मेरे दोस्त को कुछ भी कहने में सक्षम हो रहे थे। मैंने तुम्हें उस पहुंच से दूर कर दिया जो मैंने तुम्हें इतने भरोसे के साथ दिया था। यहाँ केवल एक विजेता है और वो मैं हूँ। दोस्तों यहाँ सोनाक्षी ने खुद को विजेता बताया है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, ये कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सोनाक्षी ने ट्विटर छोड़कर सही किया या गलत।